दोस्तों, एक सितंबर 2022 केंद्रीय मंत्री nagpur के खासदार नितिन गडकरी, इन्होंने कन्हान के एक ब्रिज का उद्घाटन किया था। उद्घाटन बड़े जोरों शोरों से किया गया। हालाँकि ये बात अलग है कि इस पुल को बनने में आठ वर्ष लग गए। उद्घाटन हुए सितंबर से अभी तक कुल लगभग छः और सात महीने हुए हैं, लेकिन पुल की दशा खराब हो चुकी है। अभी तो छः सात महीने में ये हाल है। कल्पना कीजिए कि छः सात साल के बाद इस पुल की क्या व्यथा होगी, इस पर लोग कैसे आएंगे जाएंगे। बगल में डब्ल्यू सी एल है, वहाँ ब्लास्टिंग होती है। ब्लास्टिंग से ज़मीन के अंदर एक वाइब्रेशन होता है, एक भूकंप टाइप का महसूस होता है। घर जो यहाँ के आसपास जो घर है उनके घर हिलते हैं, उनके घर में रखे सोफे हिलते हैं, उनके घर में रखे जो कांच के सामान है, बर्तन है, वो तक हिल जाते हैं जब ब्लास्टिंग होती है बाजू में डब्ल्यू सी एल के। फिर इस पुल की स्ट्रेंथ कैसी होनी चाहिए, पुल कैसे निर्माण में कैसा निर्माण होना चाहिए, किस क्वालिटी का होना चाहिए। अब वहाँ के जो एन एच आई के अधिकारी आए थे उनका कहना है कि एम फोर्टी ग्रेड का ये पुल है। एम फोर्टी ग्रेड का पुल छः महीने में ख़राब, सात महीने में ये दशा है। बीच में एक गैप देख रहे हैं आप, इतना बड़ा गैप है। अब पुल ऐसे नहीं होते। तो सवाल ये उठता है कि क्या नितिन गडकरी के जिले का ये हाल रहेगा तो फिर भारत की हाल अपने आप में एक बड़ा सवाल उत्पन्न करता है। तो सत्ता पक्ष में जो लोग बैठे हैं तो क्या उन्हें इन सब मामलों में ध्यान नहीं जाता? क्या उनका ध्यान इस पे नहीं जाता? जिस पुल को, पुल से डेली आना जाना करते, उस, क्या उस पुल पे लोगों का ध्यान नहीं जाता? खैर, यहाँ के कुछ नागरिकों ने और पूर्व सांसद प्रकाश यादव ने यहाँ के एन एच आई के अधिकारियों से बातचीत की और उन्हें आह्वान किया कि अगर 10 अप्रैल तक ये सारी जो दुरुस्त नहीं किया गया पुल को, तो एक बड़ा आंदोलन करेंगे।
पड़ने लगा है, लोहे के रॉड दिखने लगे हैं। ये पुल कई लोगों की जिंदगियां बर्बाद कर सकता है।
इसमें किसकी गलती मानी जाती है?
इसमें शासन की भी गलती है और कॉन्ट्रैक्टर की भी गलती है और सरकार की तो गलती सरकार को मान्य ही करना पड़ेगा, क्योंकि उनके निरीक्षण में ही रोड का काम होता है और रोड का काम अगर कॉन्ट्रैक्टर ने किया भी है तो हैंडवर्क करते समय ये सब जांचा जाता है। तो हमने 10 तारीख दिया है, 10 तारीख तक ये चिल्लर चुल्लर सारे काम करके अगर रोड मजबूती से नहीं देते हैं तो 11 तारीख को इनको मुश्किल कर देंगे, ऐसा जबरदस्त आंदोलन खड़ा कर
आंदोलन करने का इशारा आप लोगों का।
आंदोलन का इशारा है, और काम तो झक मार के करना पड़ेगा उनको।
वीडियो जर्नलिस्ट अखिलेश भारद्वाज के साथ मैं वीर सिंह, आप देखते रहें आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। जय हिंद।